कोरोना काल से हम अपने आप को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं, इसके लिए चर्चा करने वाले एक्यूप्रेशर। और एक्यूप्रेशर में जो विशेष तौर से हम लोग जो यूज़ करने वाले हैं वो है आपका एक तो मसाज यूज़ करेंगे, साथ साथ दबाव देंगे। इसके साथ साथ हम लोग यूज़ करने वाले हैं, ये आप देख पा रहे हैं कलर, इसको स्केच पेन कहते हैं। ये हर जगह अवेलेबल होता है। छोटे बच्चे जो है अपने घर में अपने पढ़ाई वगैरह में भी इसको यूज़ करते हैं, तो हर जगह अवेलेबल होता है। वाटर कलर का मार्कर है, इसको आप फिक्स मार्कर कभी यूज़ मत कीजिएगा। तो हम लोग चर्चा करना है एक्यूप्रेशर। एक्यूप्रेशर, एक्यू मीन्स होता है सूक्ष्म बिंदु और प्रेशर मीन्स होता है दबाव देना। अर्थात शरीर की सूक्ष्म बिंदु को दबाव दे करके हम अपने शरीर की ऊर्जा, एनर्जी को हम कैसे, किस तरह से फ्लो कर सकते हैं, उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे चला सकते हैं, ये एक्यूप्रेशर के महत्वपूर्ण कार्य है। वैसे एक्यूप्रेशर जो है ऊर्जा के सिद्धांत पे कार्य करती है, एनर्जी, और एनर्जी कहते हैं कार्य करने की क्षमता को। जो हमारी कार्य करने की क्षमता वही हमारी एनर्जी है। और ऊर्जा में जहाँ कहीं अवरोध उत्पन्न होता है, ये अवरोध को ही हम लोग क्या करते हैं, उसको हटा करके उसको आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। वैसे एक्यूप्रेशर जो पंच तत्वों पर आधारित है, फाइव एलिमेंट बेस्ड है, क्योंकि ये हमारे जो पूरी शरीर जो है वो फाइव एलिमेंट से निर्मित है, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इन पांचों तत्वों को संतुलित करने के लिए क्या है, इन पंच तत्वों को जो शरीर में हमारा है वे हमारे अलग-अलग पॉइंट्स दिए गए हैं। उन पॉइंट्स को दबा करके शरीर के इन पंच तत्वों को हम लोग संतुलित कर लेते हैं। इसके द्वारा हम लोग चाहे तो कोरोना से होने वाली बहुत सारी प्रॉब्लम है, कफ कोल्ड की प्रॉब्लम है, फीवर की प्रॉब्लम है और जो ऑक्सीजन की प्रॉब्लम है, इन बिंदुओं को अगर दबाते हैं तो हमारे बॉडी में जो एनर्जी लेवल है वो इंक्रीज होता है। और इंक्रीज होता है तो हम लोग क्या करते हैं, इन रोगों से हम मुक्त हो सकते हैं। उसके लिए दो तीन तरीका हो सकता है, क्योंकि एनर्जी का सोर्स है जो हमारा, एक तो हम हाथ के द्वारा करते हैं। जब अपने हाथ से हम दूसरे व्यक्ति को प्रेशर देते हैं तो हमारी इस उंगलियों के पोर से क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, हमारी इस एनर्जी इसके माध्यम से क्या है, पर्टिकुलर उस पॉइंट पे क्या है, इन हो जाती है। नंबर दूसरा, जो रंग दे रहा है कलर, कलर का जो रंग का जो मूल सोर्स है वो है सूर्य है। सूर्य तो आदि है, आदि देव है, और वो एनर्जी का जो क्या है मेन सोर्स के रूप में हम जानते हैं। जितने भी वैकल्पिक चिकित्सा है सूर्य को एनर्जी का मेन सोर्स मानते हैं। तो ये कलर थेरेपी जो है सूर्य की जो सात रंग है, सात कलर है, बैजानी हपिनाला कहते हैं हम लोग, बिबग्योर के नाम से भी जानते हैं। तो इनसे सात रंग जो होता है, इन्हीं सातों रंगों का जो हम लोग प्रयोग कर रहे हैं इस स्केच के माध्यम से, या इसके लिए द्वारा कोई आप नेचुरल कलर भी यूज़ करते हैं फूल पत्तियों का, लेकिन फूल पत्तियों के अपेक्षा आपका पास बना हुआ है वाटर कलर मार्कर है, इसको यूज़ करें, ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है और उपयोगी है। मित्रों, एक्यूप्रेशर में जो हमारे हाथ की हथेली में जो हम लोग प्रयोग करते हैं, इसका महत्वपूर्ण एक सिद्धांत है सादृश्यता का, कोरस्पॉन्डेंस थ्योरी कहते हैं। अर्थात हमारे शास्त्रों में कहा गया है ना, यत पिंडे तत्र ब्रह्मांडे, जो शरीर में है ये वही ब्रह्मांड में है, और जो ब्रह्मांड में है वही शरीर के अंदर है। तो ये दोनों के एक अन्यान्योश्रित संबंध जो आयुर्वेद में दिया है, हमारे सांख्य दर्शन में है और अन्य हठयोगी ग्रंथों में चर्चा है, यहाँ तक उपनिषदों में भी चर्चा की गई है।
तो साथियों, यदि आप इसका प्रयोग करते हैं तो कैसा होगा, जो हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी है वो हमारे हाथ के हथेली में है। अकॉर्डिंग टू सुजोक थेरेपी, जो हम लोग पूरी बॉडी जो दिया गया है उसके हाथ के हथेली पे उसका कोरस्पॉन्डेंस दिया गया है। अगर सर को देखा जाए, सर को हम अंगूठे में यहाँ प्रतिस्थापित करते हैं। मित्रों, पूरे पूरे डिटेल बताना तो मुश्किल है, कभी और चर्चा करेंगे, लेकिन उसका जो कुछ पॉइंट्स है वो पॉइंट्स मैं आपको हाथ में दिखाने वाला हूँ। ये दो पैर और दो हाथ के रूप में होते हैं और बाकी हमारा बॉडी एरिया है। इन्हीं पे इन बिंदुओं को कुछ हम कलर के माध्यम से लगाएंगे और प्रैक्टिकल पक्ष हम आपको दिखाने वाले हैं। और ये प्रैक्टिकल पक्ष यदि आप समझ जाएंगे तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं। और आप इस महत्व जो हमारे सामने जो चल रही है, जो एक विपत्ति या कह सकते हैं आपातकाल जो है कोरोना का, उससे भी हम बहुत कुछ अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं, आप खुद को भी, अपने परिवार वालों को भी और अपने बच्चों को भी। तो मित्रों, आइए हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं और प्रैक्टिकल करने के बाद इसको यूज़ जरूर कीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। सबसे पहला नंबर पॉइंट हमारे पास है L I four. L I four एक ऐसा बिंदु है मित्रों जो कि हमारे हाथ में, मैं आपको दिखा पाऊंगा, तो ये आपका हाथ का ये पॉइंट्स है, बिंदु है जिस पे एल आई फोर होता है। तो एल आई फोर को यदि आप दबाते हैं, इसको पंद्रह से बीस बार दबाते हैं तो आपके सिर से ऊपर गले तक का और गले से पूरी जितनी भी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि कोरोना में सबसे फर्स्ट हमारे का है नोज़ल एरिया और साथ साथ हमारे जो, अ, एयर ट्रैक है वहाँ से प्रॉब्लम क्रिएट होती है और हमारे सीधा लंग्स में प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो इससे बचाव के लिए सबसे नंबर वन ही है कि एल आई फोर, यहाँ किसी प्रकार के इन्फेक्शन है, कफ कोल्ड है, इस कफ कोल्ड को ठीक करने में ये सामर्थ्य होता है। तो एल आई फोर को आप दबा सकते हैं, सुबह दोपहर शाम तीन समय तक प्रेस कर सकते हैं। नंबर दूसरा नंबर जो हमारे पास जो पॉइंट है वो है L I eleven. L I eleven हमारे हाथ के इस केहनी वाले भाग में है। इस केहनी वाले भाग में भी हम क्या कहना थ्री, इसको भी हम क्लॉकवाइज दबाएंगे। हमेशा ध्यान रखिएगा, इसको क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की सुई की दिशा में हमें दबाव देना है। जिस तरह देख सकते हैं आप, ऐसे मैं हाथ में दबाव देकर दिखा रहा हूँ आपको। जब हम इसको टर्न करते हैं, अपने केहनी को मोड़ते हैं, मोड़ने के बाद जो उभरा हुआ भाग होता है, ये उभरा हुआ भाग ही एल आई इलेवन है। तो एल आई इलेवन के इस बिंदु को हम क्लॉकवाइज दबाव दे सकते हैं। इन्हीं बिंदु पे कलर भी लगा सकते हैं। अगर कलर लगाना चाहें तो मैं कौन-कौन से कलर लगा इसके बारे में चर्चा करूंगा मैं। और नंबर तीसरा नंबर बिंदु हमारा है जी वी फोर्टीन, चौदह नंबर। ये चौदह नंबर कहाँ होता है? सर्वाइकल और आपके थोरेसिक, सर्वाइकल सेवन जहाँ समाप्त होती है और थोरेसिक का नंबर वन वर्टिब्रा शुरू होता है, दोनों का जो जंक्शन पॉइंट है, इस जंक्शन पॉइंट में ही जी वी फोर्टीन होता है, जो कि आपके, अ, गले से नीचे जो पीछे जो सर्वाइकल है उसके पीछे वाले भाग देखिए, जो उभरा हुआ एक उभरे हुए एक हड्डी है, उस उभरे हुए हड्डी वाले भाग को ही आपको मसाज देना है। आप तो सेल्फ भी कर सकते हैं या आपके घर में कोई सहयोगी है तो उनसे भी आप सहयोग ले सकते हैं।
तो ये तो हो गया आपका मर्म बिंदु दबाव देने के लिए। लेकिन इसके साथ साथ यदि आप इसमें कलर लगाना चाहें तो कौन सा कलर लगाएंगे? अगर कलर लगाना चाहे तो पीछे आपका सर्वाइकल वाला भाग है, सर्वाइकल वाले भाग में क्या कर सकते हैं, वहाँ पे जो जी वी फोर्टीन है वहाँ पे आप रेड कलर चार आने के बराबर आप रेड कलर लगाइए। और जो आपके एल आई इलेवन है यहाँ पे ब्लैक कलर लगाइए। और जो आपका जो ये एल आई फोर है वहाँ पर भी ब्लैक कलर ही लगेगा। ये टोनिफिकेशन पॉइंट है। यदि जो साथी इस पे एक्यूप्रेशर में पहले से ही आप कार्य करते हैं उनके लिए यह है कि ये टोनिफिकेशन पॉइंट है, इसको टोन कीजिए, वाइट मैग्नेट लगाइए। इसको लगाने से क्या होगा, आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, प्रतिरोध क्षमता बढ़ेगा। और बढ़ने से क्या होगा कि आप जो कोरोना की जो प्रॉब्लम्स होती है वो प्रॉब्लम आपको क्या है जो होने वाला है वो नहीं होगा। मैं इसका लंबे समय तक अनुभव हमने इस कोरोना काल में किया है, आ, तो आप इसको लगा सकते हैं। नंबर दूसरा ये है इसमें कि ये तो इम्यूनिटी के लिए, दूसरा है अगर किसी को मान लीजिए सर्दी जुकाम कफ कोल्ड या फीवर हो जाए तो हम क्या करें। इसके लिए एक महत्वपूर्ण है कि इन्हीं बिंदुओं को एक विशेष उपचार दिया जाता है। जैसे कि मैंने कहा कि एल आई फोर इसी बिंदु को जिसको मैंने प्रारंभ में बताया था, इसमें अब आपको रेड कलर लगाना है। कब लगाना है? जब आपको कफ कोल्ड हो जाए या फीवर का कोई सिम्टम पड़, दिखाई पड़ रहा है, चाहे फीवर आपका कोरोना का हो या ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप यहाँ पे लगाएंगे रेड कलर चार आने के बराबर। एक विशेष ध्यान दें कि आपके जो अंगूठा है और ये इंडेक्स फिंगर है, ये इंडेक्स फिंगर इस उंगलियों पे यहाँ पे आप इस तरह से इस जगह पे आप क्या करें, गोल चार आने के बराबर रेड कलर लगाना है, रेड कलर लगाएं। और यहाँ पे जो आपका जो ये वाला बिंदु L I four, L I eleven है, एल आई इलेवन पे आपको क्या करना है, यहाँ पे भी आपको क्या करना है, आपको ब्लैक कलर ही लगाना है। यहाँ पे यहाँ ब्लैक कलर देना है और आपके गले वाले भाग जहाँ पे हमने रेड कलर बताया था वहाँ पर भी ब्लैक कलर ही यूज़ करनी है। तो यहाँ रेड देना है, इन दो जगहों पे ब्लैक कलर यूज़ करना है। इससे क्या होगा, कफ कोल्ड की प्रॉब्लम है या फीवर की प्रॉब्लम है, ये आपका समाप्त हो जाएगा। तो ये दूसरा नंबर है। अब तीसरा नंबर आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको किसी तरह से अगर सांस लेने में दिक्कत हो रही है, ऑक्सीजन की प्रॉब्लम कर सकते हैं हम लोग। अगर ऑक्सीजन की किसी तरह से प्रॉब्लम व्यक्ति को है तो इसके लिए तीन महत्वपूर्ण पॉइंट है। सबसे नंबर वन पॉइंट मित्रों आप लोग जानते हैं, कैसे जानते हैं? एक पहलवान व्यक्ति होता है जो हाथ को देखें अगर ऐसा करके आपका बार बार करता रहता है तो ऑक्सीजन जब अधिक मात्रा में तभी व्यक्ति पहलवान बनता है, शक्ति और सामर्थ्य आ सकती है। तो शक्ति और सामर्थ्य जो है ऑक्सीजन से होता है। तो ऑक्सीजन पॉइंट हमारा है L U four. L U four कहाँ होता है? हमारा जो ये बाइसेप्स मसल है बिल्कुल सेंटर में है। तो इस बिल्कुल सेंटर वाले पार्ट जो होता है जहाँ पे हनुमान जी के हम लोग ताबीज पहना, पहना करते थे पहले ज़माने में, तो ये ताबीज कुछ नहीं था, ये पर्टिकुलर ये ऑक्सीजन को बढ़ाने वाला ही पॉइंट था जिसमें हम लोग लाल कलर पर्टिकुलर वो भी रेड कलर के धागे से बांधते थे। तो रेड कलर के धागे से बांधने का मतलब ये था कि वहाँ की एनर्जी को अप करना है। तो आप मित्रों कुछ नहीं कीजिए, इसी पॉइंट को पकड़ दबा करके आप ऐसे ही इसको दबाइए। अगर देख सकते हैं क्लॉकवाइज दीजिए, निश्चित तौर से आपकी जो अंदर के ऑक्सीजन की पावर है, इसको ऑक्सीजन पॉइंट ही इसका नाम है, इससे ऑक्सीजन की मात्रा हमारे शरीर में बढ़ती ही बढ़ती है।
एक तो ये है आपका नंबर। दूसरा जो है आपका ये ये पॉइंट पर्टिकुलर कहाँ है, अगर नापना चाहे तो साथियों ऐसे करें, अपने हाथ के चार अंगुल, जो व्यक्ति उसके यहाँ से केहनी से नीचे वाले ज्वाइंट से चार अंगुल और चार दो छः अंगुल, छः अंगुल मापने के बाद जो अगला वाला पॉइंट है ये है आपका एल आई फोर। सभी व्यक्ति अपने अपने हाथ से मापे। दूसरा है L U six, L U six होता है ये इसी ज्वाइंट से ही छः अंगुल ऊपर कि सर इस अंगूठे की तरफ यहाँ पे एक पॉइंट है, अगर किसी को प्रॉब्लम है आप दबा कर देखिए, वहाँ पे निश्चित तौर से आपको प्राप्त वहाँ पे दर्द मालूम पड़ेगा, महसूस होगा। तो उस दर्द वाले पॉइंट पे भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ब्लैक ब्लैक कलर लगा सकते हैं। ब्लैक कलर लगाते हैं कि यहाँ पे यह प्रॉब्लम जो है, जो ऑक्सीजन की प्रॉब्लम है वो उसका सॉल्व हो जाएगी। नंबर तीसरा नंबर जो है ये है एल यू नाइन। साथ ही एल यू नाइन तो ऐसा इसको कहते हैं यहाँ पे क्रॉप रिवीवर। क्रॉप रिवीवर का मतलब है कि लाश को भी, जो मर जाते हैं व्यक्ति, उसे मुर्दे लाश को जिंदा करने वाला पॉइंट कहा गया इसको, महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो इसमें क्या करें, कहाँ पे है आप देख लीजिए, ये कलाई वाला भाग है, ये अंगूठे के जस्ट नीचे जहाँ मोड़ दे रहा है, मूवमेंट कर रहा है, ये ऐसे भाग कहते हैं मरने के बाद ही व्यक्ति की इस पॉइंट को जरूर दबाना चाहिए। तो ये ऐसा है जिसको बढ़ाते ही ऑक्सीजन क्या है वो फव्वारे की तरफ फूटता है। तो इस ऑक्सीजन पॉइंट है, तो इस पॉइंट को भी आप दबाव दीजिए और इसे क्लॉकवाइज दबाव दीजिए। और इसमें यदि लगाना चाहे तो आप इसमें भी ब्लैक कलर लगाइए। अगर इसको इतना लगाएंगे तो ये ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो बढ़ेगी। अगर किसी को आवश्यकता पड़ता है इमरजेंसी तो ऑक्सीजन जरूर दीजिए, लेकिन इसके साथ साथ आप क्या करें, ऑक्सीजन के लिए इन बिंदुओं का उपचार जरूर करें। तो साथियों ये तीन बिंदु है जिसमें मैंने दबाव देने की बात कही है, आपको कलर लगाने के लिए बात कही है, और कलर लगाने के साथ साथ आपको अगर सुजोग एरिया पे लगाना है, सुजोग मतलब हाथ की इस हथेली पे लगाना है, तो क्या करें, यदि कफ कोल्ड की प्रॉब्लम व्यक्ति को होता है बार बार, जैसे कि बहुत ज़्यादा कंजेक्शन हो रही है और मान लीजिए श्वास लेने में दिक्कत हो रही है, कफ कोल्ड बन रहा है, तो ऐसे कंडीशन में व्यक्ति क्या चाहिए, इस हाथ के जो उभरा हुआ भाग देख रहे हैं साथियों, इसमें यहाँ पे पूरे पूरे एरिया पे ऑरेंज कलर लगाइए आप। छोटे बच्चों में तो इतना महत्वपूर्ण काम करता है ये, और विशेष तौर जो कोरोना का ये थर्ड जो लहर जो आ रही है आपको वे है, वेव है, तो उसके लिए तो ये महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आप ऑरेंज कलर से पूरे भर दीजिए दोनों हाथ में, और जितने भी मैंने पॉइंट आपसे चर्चा की है वो दोनों बोथ हैंड पे ही यूज़ करना है, सिंगल पे नहीं करना है। अगर राइट हैंड में दे रहे हैं तो लेफ्ट हैंड में दीजिए, और लेफ्ट हैंड में अगर दिए हैं तो राइट हैंड में दीजिए। थ्री टाइम लगाइए आप। आपके अंदर ये प्रश्न उठ रहा होगा कि भाई हम कितने समय तक लगाएं, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, वैसे फोर्टी फाइव मिनट आप लगा सकते हैं। नहीं तो दस या पंद्रह मिनट से शुरू कीजिए, उसको पंद्रह बीस मिनट, या समय लगता है तो सुबह दोपहर शाम ऐसे खाली पेट करना चाहिए। यदि खाली पेट करें तो ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद है और ये आपको लाभ ही मिलेगा, इसमें नुकसान नहीं होने वाला है। ये बिंदु जो बताया हूँ कोई नुकसानदायी नहीं है। आप मेडिकल जो जो प्रिकॉशन सहयोग है आपके पास उसको लेते रहिए, साथ साथ प्रिकॉशन के तौर पे ये सारे जो हमारे अल्टरनेटिव थेरेपी, इसका भी यदि आप उपयोग करते हैं तो आप स्वस्थ रहेंगे, आपको स्वास्थ्य लाभ मिलेगा। और स्वास्थ्य की शुभकामनाओं के साथ हम आपको आपसे विदा लेते हैं। नमस्कार।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को Subscribe करें एवं Bell आइकन जरूर दबाएं ताकि gayatri pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।